तो बच्चों आज हम लोग चर्चा करते हैं मोलरता के बारे में। किसके बारे में? मोलरता। मोलरता एक ऐसा टॉपिक है जिससे बोर्ड में काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे जाने की संभावना होती है। तो आइए मोलरता की चर्चा हम लोग करते हैं। सभी लोग ध्यान दीजिए। मोलरता इंग्लिश में बोलते हैं मोलरिटी। बोलो भाई, मोलरिटी। सबसे पहली बात, मोलरता को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एम से। किससे बच्चों? कैपिटल एम से। अब मोलरता क्या होती है मैं बोल दे रहा हूं, आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। किसी विलयन के एक लीटर में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या, किसी विलयन के एक लीटर में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है? सब लोग बोलो, मोलरता कहलाती है ना। और इसका मात्रक अगर देखें तो क्या होता है मात्रक बच्चों? मोल प्रति लीटर। क्या होता है? मोल प्रति लीटर। यहां से भी आप आंसर निकाल सकते हो परिभाषा। किसी विलयन के एक लीटर प्रति माने एक, एक लीटर में विलेय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है? मोलरता कहलाती है। बोलो सही है। अब देखो बच्चों ध्यान से समझो, अगर मैं इसी बात को देखूं, इसी बात को देखूं तो क्या होगा, ध्यान दीजिए सब लोग, ध्यान दीजिए। इसी बात को देखा जाए तो हम फार्मूला बना ले जरा। मोलरता, मोलरता बराबर विलेय के मोल, विलेय के मोल बटे विलयन का आयतन लीटर में। बोलो बच्चों, विलयन का क्या आयतन काहे में? लीटर में, लीटर में। तो जब इतना हम लोग कर लेंगे तो मोल कैसे निकलता है ये भी आपको पता होना चाहिए, भार बटे अणुभार। तो हम निकाल लेते हैं यहाँ पर मोल, मोल कैसे निकलते हैं? भार बटे अणुभार, भार बटे अणुभार, यहाँ पर हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है बच्चों। इस मोल वाले कॉन्सेप्ट को यहाँ रख देंगे और अपना वैल्यू रखेंगे, हमारा मोलरता का आंसर आ जाएगा। आइए एक क्वेश्चन लेते हैं, एक सवाल लेते हैं प्यारा सा, ध्यान से समझिए सब लोग। बच्चों अगर मैं क्वेश्चन ले लूं, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है हमें, इस सवाल में कह रहा है 20% के टू सी ओ थ्री भारानुसार, ठीक है ना, भारानुसार की मोलरता बताइए। 20% के टू सी ओ थ्री की भारानुसार मोलरता बताना है। तो पहले हम 20% भार के टू सी ओ थ्री भारानुसार की चर्चा कर लें। 20% का मतलब क्या है बच्चों, आंसर मैं करने जा रहा हूं, ध्यान से समझिएगा आप लोग।
बीस प्रतिशत भारानुसार का मतलब, भारानुसार मतलब W बाई डब्ल्यू की बात कर रहे हैं। किसी कर रहे हैं? W by W. W by W का मतलब है विलेय भी डब्ल्यू होगा, डब्ल्यू मतलब ग्राम में, डब्ल्यू मतलब ग्राम, और विलयन भी किसमें होगा? ग्राम में होगा। विलेय भी ग्राम में और विलयन भी ग्राम में, ठीक है ना। तो चलो, तो 20% का मतलब होगा 20 ग्राम, 20 ग्राम क्या बच्चों? के टू सी ओ थ्री, बीस ग्राम के टू सी ओ थ्री। और उसके बाद हम देखते हैं कोई भी विलयन अगर हम प्रतिशत में ले रहे हैं तो पूरा विलयन कितना माना जाता है? सौ, सौ ग्राम मान लो या एम एल मान लो, या हम भारानुसार की बात कर रहे हैं तो कितना मानेंगे? सौ ग्राम। बोलो भाई सही है ना। तो हमने यहाँ क्या कहा, 20 ग्राम के टू सी ओ थ्री उपस्थित है, उपस्थित है कितने ग्राम विलयन में? बोलो भाई 100 ग्राम विलयन में। बोलो सही है ना। ये मतलब हुआ 20% इसका ये मतलब हुआ। अब इसकी क्या बताना है? मोलरता। लेकिन एक चीज और दिया है, घनत्व दिया है, घनत्व दिया, डेंसिटी। घनत्व कितना दिया है? एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच, इतनी चीजें हमें दिया है। तो बच्चों एक बात बताओ, यहाँ पर 20 ग्राम के टू सी ओ थ्री और यहाँ पर 100 ग्राम विलयन, तो किसकी मात्रा कम है? K two C O three potassium carbonate. ये क्या होगा? विलय होगा कि विलय क्या होगा? विलायक होगा। बोलो विलय होगा। और ये क्या होगा? विलयन। बोलो सही है ना। तो ये विलय है, मतलब सबसे पहले हमें मोलरता निकालना है और मोलरता का क्या लिख लेना है? फॉर्मूला। तो आइए, फॉर्मूला आपको पता है, पीछे मैंने लिखा दिया है। क्या होता है मेरे साथ बताइए? मोलरता बराबर क्या? मोल, बोलो भाई, विलय के मोल, विलय के मोल बटे क्या होगा? विलयन का आयतन, विलयन का आयतन काहे में? लीटर में। बोलो सही है ना। चलो अब हमें मोल कैसे निकलता है? भार बटे अणुभार। बोलो भाई, तो हम सबसे पहला काम क्या कर लें? भार निकाल लें, विलेय का भार। विलेय को मैं क्या लिख ले रहा हूं? विलेय का भार, भार, भार कितना है? 20 ग्राम। बोलो भाई 20 ग्राम। और हमें क्या चाहिए? विलेय का अणुभार, क्योंकि मोल कैसे निकलेगा? भार बटे अणुभार। तो बच्चों अणुभार कैसे निकलता है? विलेय का अणुभार, अणुभार कैसे निकलेगा उसको देख लो जरा ध्यान से। बच्चों के टू सी ओ थ्री है ना, तो हम कैसे इसको कैलकुलेट करेंगे बताओ? पोटेशियम का कितना लेते हैं? उनतालीस, थर्टी नाइन लेते हैं। और पोटेशियम का है दो, तो गुणित दो प्लस कार्बन कितना? बारह, और प्लस ऑक्सीजन कितना? सोलह, यही ना होता है। और ऑक्सीजन का है तीन ठो है, तो सोलह गुणित तीन, टोटल करेंगे कितना आएगा? एक सौ अड़तीस के आसपास आना चाहिए। देख लीजिएगा आप लोग, कर लीजिएगा, कैलकुलेट कर लीजिएगा, 138 के आसपास आ जाएगा। मतलब हमारा अणुभार कितना आ गया? 138, भार कितना आ गया? 20। बोलो सही है ना।
भार बटे अणुभार मिल गया। अब हमें चाहिए विलयन का आयतन, लेकिन एक प्रॉब्लम है, यहाँ जो विलयन का दिया है वो द्रव्यमान दिया है। ग्राम मतलब क्या समझते हो? द्रव्यमान। देखो बेटा यहाँ थोड़ा सा ट्विस्ट है कहानी में, इंटरेस्ट आ रहा है। क्या हमें चाहिए विलयन का आयतन, बोलो भाई, और दिया क्या है? द्रव्यमान दिया है। अगर हमें आयतन चाहिए हो और द्रव्यमान दिया हो तो हम क्या करते हैं बच्चों, क्या करते हैं, एक फार्मूला लगाते हैं। एक फार्मूला कौन सा होगा? घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे, सब लोग बोलो घनत्व बराबर, याद करो घनत्व बराबर, हाँ याद होना चाहिए क्योंकि अब लास्ट लड़ाई चालू है, अंतिम लड़ाई, अंतिम फाइटिंग चालू है, और अंत में जो हार गया सो गया। शुरू में आपने कितने युद्ध जीते कितने लड़े कोई मैटर नहीं करता, लास्ट में आप युद्ध हारने नहीं चाहिए। अगर आपने हार हारा युद्ध तो फिर गए, खत्म कहानी। तो एक बार जोर से बोलो सब लोग, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। बहुत बढ़िया बात। अब सुनो ध्यान से मेरी बात को सुनना बच्चों। मोलरता बराबर विलेय के मोल भार बटे अणुभार, तो भार कितना है 20, 20, और अणुभार कितना है, मैं पहले यहीं पे कर लेता हूं, ठीक है, यहीं पे 20 बटे एक सौ अड़तीस पूरे का बटे विलयन का आयतन। आयतन दिया नहीं है, द्रव्यमान दिया है, तो हम यहां से एक फार्मूला लगा लें, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं बच्चों, ठीक है। चलो इतने में तो हो जाएगा ना। चलो आओ देखो, देखो बच्चों सब लोग सुनो, यहां पर हमें क्या चाहिए, आयतन चाहिए, तो दिया क्या है, द्रव्यमान, तो हम एक फार्मूला लगाएंगे, घनत्व बराबर क्या, द्रव्यमान, द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है ना। और हमें निकालना क्या है, आयतन, क्योंकि यहाँ विलयन का आयतन, तो आयतन को बाहर करो। आयतन को जब आप बाहर करेंगे तो भैया द्रव्यमान बटे क्या बचेगा, घनत्व, घनत्व अंदर आ जाएगा। और द्रव्यमान कितना दिया है, 100, और घनत्व कितना है, 1.5। ये लो भैया हमारा क्या मिल गया, आयतन। बोलो मिला कि नहीं मिला। इसको यहां पर रख देते हैं, एक हजार सौ बटे एक दशमलव पांच, बोलो हो जाएगा ना। और ये किस में आएगा, हमें एम एल में आएगा। किस में आएगा, एम एल में। एम एल को हमें क्या करना है, एम एल को हमें क्या करना है बच्चों, लीटर में चेंज करना है। तो लीटर में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 1000 से भाग देंगे। बोलो सही है ना। तो हम इसमें क्या करेंगे, 1000 से क्या कर देंगे, भाग। बोलो यही ना होगा, इसी प्रकार से होगा। अब इसको सेटअप बना लो अपने तरीके से। मोलरता बराबर, मोलरता बराबर बीस बटा एक सौ अड़तीस, क्यों भाई सही है, गुणित या ऊपर ही लगाते हैं, ठीक है, पूरा बराबर कर लो। अब देखो एक दशमलव पांच और एक हजार कहाँ जाएंगे, ऊपर। बोलो भाई, तो गुणित एक दशमलव पांच गुणित एक हजार और फिर गुणित करके नीचे क्या रहेगा, सौ। कटपीट तो कर लोगे, काट लोगे ना भाई। जब इसको पूरा आंसर कटपीट करोगे कितना आएगा, लगभग दो दशमलव दो आया है। चलो ठीक है, आप लोग भी कर लीजिएगा भैया, कितना आना चाहिए आंसर इसका, दो दशमलव दो। और मात्रा क्या होगा, मोल प्रति लीटर, मोल प्रति लीटर। ये आपका क्या आ गया, मोलरता। बोलो सही है बच्चों, इसको हम 2.2 एम भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिखा रहता है, एम फॉर मोलरता। बोलो सही है। तो इस प्रकार के जितने सवाल हो मोलरता के, आप सभी सवालों को लगा लेंगे मोलरता के, और इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी क्वेश्चन इससे आते हैं, कभी क्या रेगुलर, कभी ना कभी किसी ना किसी पेपर में आ जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यही क्वेश्चन आएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट में इसलिए मैं बता रहा हूं। पहला काम आप क्या करेंगे, नोट्स पढ़ेंगे, पूरा नोट्स रिवाइज करेंगे, उसके बाद आप लोग इसको लगाएंगे। तो मैं हूं आपका अपना Hari Om sir, और ये हमारा प्यारा सा ब्यूटीफुल सा चैनल hariomchemistry। पढ़ते रहिए, मैं आपको इसी प्रकार थोड़े-थोड़े सभी टॉपिक इंपॉर्टेंट बताता रहूंगा। नोट कर लीजिए बच्चों इसको आप लोग।